Hello friends, welcome back to my channel NITU'S COOKING HUB. आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ चिकन की एकदम न्यू रेसिपी, जिसे आपने ना तो बनाया होगा ना ही खाया होगा। और इसे जब आप एक बार बनाएंगे तो KFC के स्मोकी चिकन का भी टेस्ट भूल जाएंगे। तो आइए इसे बनाते हैं। चिकन रेसिपी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है डेढ़ किलो लेग पीस। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसे मैंने अच्छे से धो के पानी सारा निकाल दिया है और गहरे गहरे कट लगा दिए हैं ताकि मसाले अंदर तक जा सकें। और इसे धोते समय आप एक चम्मच विनेगर डाल के 10 मिनट तक छोड़ दें ताकि इसके रेसे सॉफ्ट हो जाए। इससे आपका चिकन काफ़ी सॉफ्ट होता है और अंदर से एकदम जूसी बनता है। और अभी मैंने लिया यहाँ पे एक बाउल, बाउल में मैं ऐड कर रही हूँ एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, साथ में मैंने यहाँ पे ऐड किया है आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर लिया है, साथ में मैंने आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर लिया है, एक छोटी चम्मच यहाँ पे मैंने धनिया पाउडर ऐड किया है, थोड़ा सा भर के ऐड करें। और साथ में मैंने यहाँ पे लिया है एक छोटी चम्मच सौंफ, जिसे मैंने दरदरा कूट के डाला है। इसी के साथ मैं ऐड कर रही हूँ एक बड़ा चम्मच लहसुन का पेस्ट, आधी छोटी चम्मच काला नमक ऐड किया है, आधी छोटी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है, नमक स्वाद अनुसार ऐड करें। एक छोटी चम्मच यहाँ पे कॉर्नफ्लावर ऐड किया है, आप चाहे तो मैदा भी डाल सकते हैं। एक छोटी चम्मच दही ऐड किया है, साथ में दो चम्मच हम डालेंगे नींबू का रस। नींबू का रस डालने के बाद इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं तो इस टाइम पे जो हमारा लेग पीस है वो हम इसमें ऐड करेंगे और अच्छे से इस पे मसाले की कोटिंग करेंगे। तो हाथों से इस तरह से मिक्स करते हुए इस पे मसाला लगाएं। चिकन पे जो कट्स थे उसके अंदर भी आप मसाला इस तरह से लगा दें। और यहाँ पे जब सारे चिकन पे मसाले लग जाएं तो इसे ढक के आप आधे से एक घंटे के लिए साइड पे रख दें ताकि मसाले अंदर तक चले जाएं। और अभी मैंने यहाँ पे लिया है एक मीडियम साइज का प्याज, एक इंच अदरक का टुकड़ा, आठ से दस लहसुन की कलियाँ, तीन हरी मिर्च ली है, चार से पाँच लाल मिर्च लिया है। और इसे हम बिना पानी के दरदरा पीस लेंगे। तो यहाँ पे जो प्याज है वो मैं कट करके ऐड कर दे रही हूँ मिक्सर पॉट के अंदर। और यहाँ पे देखें फ्रेंड, मैंने इसे दरदरा पीस लिया है और इसे मैं एक बाउल में निकाल ली हूँ। उसी बाउल में मैंने एक मुट्ठी हरा धनिया लिया है जिसे कट करके डाला है और एक साइड पे रख दिया। और यहाँ पे चिकन को रखे हुए भी एक घंटे हो गए हैं तो इसे हम करेंगे फ्राई। तो फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे पैन में ऑयल डाल दिया था गर्म होने के लिए। ऑयल यहाँ पे मीडियम गर्म है तो चिकन जितना आ सकता है उतना मैं एक साथ पैन में ऐड कर दूंगी। और इसे हमें लो मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है ताकि चिकन अंदर तक पक जाए। तो अभी मैंने इसे ढक दिया है। ढकने के तीन चार मिनट के बाद मैं इसे पलट रही हूँ। तो आप देख सकते हैं कि नीचे से ये पूरी तरह से सेट हो चुकी है, मसाला बिल्कुल भी नहीं निकल रहा है ऑयल में। तो बस इसी तरह से हमें उलटते पलटते हुए इसे फ्राई करना है। और यहाँ पे देखें इसे फ्राई करते हुए लगभग दस मिनट हो चुके हैं। चिकन अच्छे से फट चुके हैं, मतलब ये हमारा चिकन अच्छे से पक चुका है। तो इस टाइम पे हम इसे निकाल लेंगे।
तो यहाँ पे मैं इसे सैलो फ्राई कर रही हूँ, आप चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं फ्रेंड, लेकिन इस तरह से भी चिकन अच्छे से पक जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये फ्राई हो चुके हैं, तो मैंने इसे निकाल लिया है एक प्लेट में और बाकी के चिकन को भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो आप चाहें तो इस चिकन को इस तरह भी इंजॉय कर सकते हैं, क्योंकि ये चिकन भी काफ़ी टेस्टी है। ये बन चुका है क्योंकि मसाला हमने इस पर भी लगाया था। और बस इसी तरह से ये देखें सारे Chicken Fry हो चुके हैं। तो अभी मैंने इसे एक साइड पे रखा है और अभी मैंने लिया एक कढ़ाई। जिस ऑयल में मैंने Chicken Fry किया था उसी में से मैंने डाला है यहाँ पे दो से तीन चम्मच ऑयल, क्योंकि उसमें अच्छे फ्लेवर है। और साथ में जो हमने प्याज का मसाला रेडी करके रखा है वो हम इसमें ऐड करेंगे और मीडियम फ्लेम पे इसे चार से पाँच मिनट तक भून लेंगे ताकि इसका सारा कच्चापन निकल जाए। दो से तीन मिनट हो चुके हैं और ये आधा भुन चुका है। तो इस टाइम पे मैं ऐड कर रही हूँ एक छोटी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर अच्छे कलर के लिए। साथ में मैंने एक छोटी चम्मच चिली सॉस ऐड किया है और इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। और यहाँ पे मसाला मुझे ड्राई लग रहा था तो मैंने दो से तीन चम्मच पानी ऐड कर लिया और इन सब चीज़ों को मिक्स कर लिया है। साथ में मैंने ऐड किया है आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक छोटी चम्मच कसूरी मेथी और अभी मैंने ऐड किया है एक छोटी चम्मच सोया सॉस और इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स किया है। और अभी मैंने लिया है एक छोटी चम्मच कॉर्नफ्लावर और इसे एक चौथाई कप पानी में मिक्स करके ऐड किया है। और अभी मैंने मसाले के अंदर इसे डाल दिया है और इसे डाल के हम एक मिनट भून लेंगे। कॉर्नफ्लावर डालने से ये जो मसाला हम रेडी कर रहे हैं वो चिकन पे बहुत अच्छे से चिपक जाएगी। साथ में मैंने यहाँ पे ऐड किया है एक छोटी चम्मच टोमेटो केचप और इसी के साथ में मैं ऐड कर रही हूँ आधी छोटी चम्मच नमक। इन सब चीज़ों को मैंने अच्छे से दो मिनट भून लिया है और ये हमारा मसाला पूरी तरह से रेडी है। आप देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा दिख रहा है। तो अभी इस टाइम पे जो हमने Chicken Fry करके रखा था वो हम सारा इसमें ऐड कर देंगे। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे और इसे डालने के बाद हम दो से तीन मिनट इसे अच्छे से भूनेंगे। तो गैस की फ्लेम को आपको हाई बिल्कुल भी नहीं करना है फ्रेंड, क्योंकि चिकन इससे ड्राई हो जाएगा। यहाँ पे बस इसे आपको इस तरह से चलाते रहना है ताकि मसाले अंदर तक चले जाए, ये एकदम अंदर से जूसी बने। और यहाँ पे इसे भूनते हुए दो से तीन मिनट हो चुके हैं, सारे मसाले चिकन के ऊपर कोट हो चुके हैं। तो मैं इसे एक प्लेट में निकाल ली हूँ। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड, मैं इसे आपको तोड़ के दिखाती हूँ कि ये अंदर तक कितने अच्छे से पके हुए हैं और इसे बनाना कितना आसान है। आप किसी भी छोटी मोटी पार्टी के लिए इसे घर में रेडी कर सकते हैं। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी पसंद आए तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें फ्रेंड। साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाले हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching.